Hey guys, this is Kirat and welcome back to another video. तो मैंने यार आपको पिछली वीडियो में पूछा था कि क्या आपको एक ऐसी वीडियो देखनी है जहां मैं आपसे बात करूं कि आप online classes को कैसे अप्रोच कर सकते हो, कैसे आप अपनी ऑनलाइन रिसोर्सेज यूज़ करके अपना जो कॉलेज का एक्सपीरियंस है, क्योंकि अब सारा कुछ ऑनलाइन हो रहा है यार, तो आप ऑनलाइन रिसोर्सेज को यूज़ कर कर कैसे अपने कॉलेज के एक्सपीरियंस को एक ऑफलाइन एक्सपीरियंस जैसा ही या उससे इवन बेटर बना सकते हो इन अ वे। तो यस, तो आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। So yeah let's get started. तो यार जब online classes शुरू होंगी तो हमारे पास यार दो तरह के बच्चे होंगे। एक होंगे यार जो नेटफ्लिक्स, अमेजॉन, हॉटस्टार ये सबको सब्सक्राइब कर लेंगे। अभी आईपीएल तो चल ही रहा है तो साढ़े सात तक तो वो आईपीएल देखेंगे और बाकी सुबह बस क्लासेस लगा के अपना नेटफ्लिक्स वगैरह करने लग जाएंगे। दूसरी तरह के बच्चे होंगे यार जो समझेंगे कि उनको यार जो online classes का ये टाइम मिला है वो एक्चुअल में एक बून हो सकता है उनके लिए, एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो सकता है फ्यूचर में, और जो है यार अपने आप को स्किल्स के साथ डेवलप करेंगे, नई चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे और काफ़ी कुछ जो है अपने आप को इम्प्रूव करने में अपना टाइम लगाएंगे। तो अगर आप यार दूसरी तरह के बच्चे हो, मेरे पास आपके लिए आज तीन पॉइंट्स हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे अपना जो जर्नी है ये, जब तक आपका कॉलेज जो है यार ऑफलाइन शुरू नहीं होता। तो यार देखो, अब आपका कॉलेज ऑनलाइन है तो डेफिनेटली यार काफ़ी सारे कॉन्स हैं इस चीज़ के, पर लेकिन हमें यार उन कॉन्स को यार अपने प्रोज में बदलने की कोशिश करनी है। एक जो चीज़ आप मिस आउट कर रहे हो वो आप नए लोगों से नहीं मिल पाओगे, ठीक है, इंस्टेंटली, अभी बाद में मिलोगे। फिर आपकी जो यार एकेडमिक्स जो है अजीब सी हो रही हैं, ठीक है, online classes हो रही हैं जूम पे, गूगल मीट पे। फिर तीसरा यार कि आप किसी कैंपस की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। तो हम यार आज इन तीनों चीज़ों को यार अपने एडवांटेज में कन्वर्ट करने वाले हैं, कैसे हम ऑनलाइन वेबसाइट्स, रिसोर्सेज को यूज़ कर कर इन चीज़ों को अपने एडवांटेज में ला सकते हैं, ये आज हम देखेंगे। तो यार पहले डिटेल में बात करते हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट के बारे में, जो है कनेक्टिंग विद न्यू पीपल। अब यार जब ऑफलाइन कॉलेज शुरू होता है किसी का भी, जैसे मेरा भी हुआ था और 2020 को छोड़ के सब लोगों का, उसमें क्या होता था, आप यार फर्स्ट डे जाते थे, आपकी ओरिएंटेशन होती थी, ठीक है, आप सबसे मिलते थे, आप हॉस्टल में फर्स्ट डे जाते थे तो नए नए लोगों से मिलते थे, अपने रूममेट से, अपने नेबर से मिलते थे। वो चीज़ आपकी इस बार कट आउट हो चुकी है, ठीक है, आप जो है ऑनलाइन ग्रुप्स में डाले जाओगे कॉलेज की तरफ से, और फिर आपका जो ओरिएंटेशन है वो भी जब ऑफलाइन होगा, मतलब एक बहुत ही अलग तरीके से होगा सोशल डिस्टेंस की वजह से। तो हमें यार एक ऐसी चीज़ ढूंढनी है जिससे हम यार नए नए लोगों से कनेक्ट करें, और क्योंकि यार अब हमारे पास इतना टाइम है कि हम सिर्फ जो है अपने कॉलेज को टारगेट नहीं, हम पूरे इंडिया को टारगेट कर सकते हैं, ठीक है, कि हम पूरे इंडिया में बच्चे ढूंढें जो हमारे थॉट प्रोसेस को मैच कर रहे हैं, जिनके इंटरेस्ट हमसे सेम है, और उनसे हम कनेक्ट करें। तो पहली चीज़ें आती है यहाँ पर, वो है यार LinkedIn. अभी तक अगर आपने अपनी जो है LinkedIn की प्रोफाइल नहीं बनाई है, वो सबसे पहले आप बना लो। अगर इस वीडियो को यार शायद सौ लोग देख रहे हैं तो हो सकता है यार पाँच की जो है LinkedIn प्रोफाइल हो, और उसमें से यार दो या तीन लोगों ने उसको यार अच्छे से मेंटेन करा हो।
मैं कहना ये चाहता हूँ यार, आजकल सबका Instagram, फेसबुक पे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोफाइल होता है, लेकिन LinkedIn पे लोग प्रोफाइल बना के छोड़ देते हैं, उसको ज़्यादा ध्यान नहीं देते, जबकि आपको अब कॉलेज में आने के बाद उस पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। तो यार जब आप अप-, अपनी LinkedIn की प्रोफाइल बनाओ, बहुत सारे यूट्यूब पे ऐसे वीडियोज़ हैं जो आपको सिखा देंगे कि अच्छे से प्रोफाइल कैसे बनाना है। अगर आप चाहते हो कि मैं एक वीडियो बनाऊँ इस टॉपिक पे तो नीचे कमेंट कर देना, मैं भी बना दूंगा। बट बाहर बहुत सारा आपको ग्रेट कंटेंट मिल जाएगा ऑलरेडी। वहाँ पर आपको पता लगेगा कि यार आप अपने कॉलेज के या अपने इंटरेस्ट के लोगों को कैसे LinkedIn पे सर्च करते हो। और उसके साथ साथ यार आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। तो जैसे अगर मेरे को वीडियो एडिटिंग में इंटरेस्ट है, मैं ढूंढना चाहता हूँ कि क्या लोग वीडियो एडिटिंग में इंटरेस्टेड हैं या वीडियो एडिटिंग के प्रोजेक्ट्स हैं, क्योंकि कंपनीज डालती रहती हैं LinkedIn पर। तो मैं यार सिर्फ LinkedIn के हैशटैग्स में जाके हैशटैग वीडियो एडिटिंग सर्च करूँगा और मेरे पास यार बहुत सारे पोस्ट आ जाएंगे। कोई जो है वीडियो एडिटिंग के बारे में नई नई न्यूज़ डाल रहा है, कोई अपनी टेक्निक्स दिखा रहा है, ठीक है, तो मैं उनसे कनेक्ट कर सकता हूँ। तो हम वीडियो एडिटर्स आपस में जो है आपस में जो है नॉलेज शेयर कर सकते हैं। या फिर जो है कंपनीज़ ने डाला होता है कि looking for video editors for our firm या फिर looking for a video editor on a freelance basis, तो मैं उनको जाकर भी जो है अप्रोच कर सकता हूँ। तो LinkedIn को अगर आप अच्छे से यूज़ करो तो आप यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे लोगों से कनेक्ट कर सकते हो। सेकंड चीज़ है यार आपकी Online Communities. अब ये Online Communities होती हैं यार व्हाट्सएप पे, आपका व्हाट्सएप का कॉलेज का ग्रुप बनेगा। लेकिन जैसा मैंने बोला कि अब हम ऑनलाइन वर्ल्ड में हैं तो आप, आप हम सिर्फ अपने कॉलेज में क्यों रेस्ट्रिक्ट रहें। आप जो है Discord पे जाओ, आप जो है Telegram पे जाओ, आपको हज़ारों Communities मिल जाएंगी। आपको ऑब्वियसली सारी ज्वाइन नहीं करनी, वो तो फिर टाइम पास वाली बात हो जाएगी। आपको यार चार से पाँच या फिर मैं बोलूँगा दो से तीन अगर आप जो है और भी चीज़ों पे फोकस कर रहे हो, Communities को ज्वाइन करना है। तो अगर आपको ज्वाइन करना है मेरी कम्युनिटी, जहाँ पर आपको पूरे इंडिया से यार डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस से बच्चे मिलेंगे जिनसे आप बहुत सारी बातें कर सकते हो, डिस्कशंस कर सकते हो, नीचे लिंक दिया हुआ है, डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना। बाकी यूट्यूबर्स की भी Communities मिल जाएंगी, काफ़ी एक्सेलेंट यूट्यूबर्स की। तो आप डेफिनेटली यार ढूंढो कि जो भी आपको कम्युनिटी सबसे बढ़िया लग रही है उसको आप ज्वाइन कर लो और वहाँ पर जो है यार बच्चों से कनेक्ट करो, बच्चों से बात करो, पूछो कि वो क्या, जैसे आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इंटरेस्टेड हैं तो पूछो कि क्या आप लोग में से कोई एआई में इंटरेस्टेड है, मशीन लर्निंग में आप अभी कोई प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हो। तो ऐसे ही यार आपके कनेक्शंस बिल्ड होने शुरू होंगे। और जैसे ही एक बार कॉलेज खुलेगा तो आप अपने कॉलेज में यार पहले से ही काफ़ी लोगों को जानते भी होगे, ठीक है, आपका एक अच्छा पहले से ही कनेक्ट बना होगा। वरना अगर आप यार इन दो महीने बस दो तीन चार जितने भी महीने आप सिर्फ वेले बैठे रहोगे, अपने में ही लगे रहोगे, तो जैसे आप कॉलेज में जाओगे तो हो सकता है बाकी लोग पहले से ही जो है यार फेमिलियर हों और आप अपने आप को थोड़ा लेफ्ट आउट फील करो। तो यार हमारा सेकंड पॉइंट है वो है ऑब्वियसली एकेडमिक्स, आपकी कॉलेज की पढ़ाई। और ये थोड़ा सा यार कंट्रोवर्शियल टॉपिक हो गया आजकल, क्योंकि बहुत लोग जो है online classes से तंग आ चुके हैं और मैंने भी यही चीज़ एक्सपीरियंस करी हुई है यार। डेफिनेटली जो है online classes में वो वाली बात नहीं है जो आप ऑफलाइन क्लासेस में जाके पढ़ते हो, उसका मेरे ख्याल से टेन परसेंट भी नहीं मज़ा आता। लेकिन यार अब सिचुएशन ऐसी है कि आपको यार थोड़ा सा यार online classes में ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि यार मेरे हिसाब से क्या होगा, अभी तो लोग जो है मस्ती मार रहे हैं, चिल कर रहे हैं, पर बाद में जब यार एकदम से कॉलेज शुरू होगा तो यार कॉलेज वाले जो है यार असाइनमेंट्स, प्रैक्टिकल्स जो यार आपके ऑनलाइन नहीं हो सकते थे, जिनकी कैंपस में प्रेजेंस चाहिए थी, वो धन धन आपके ऊपर डालने लग जाएंगे। उस टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। और अभी तो यार जो असाइनमेंट टेस्ट चल रहे हैं उसमें बच्चे चीटिंग कर कर जो है नंबर आराम से ले रहे हैं, सेवेंटी सेवेंटी परसेंट आ रहे थे वो नाइन्टी फाइव तक ले जा रहे हैं। तो यार जब ऑफलाइन कैंपस शुरू होगा उन लोगों को यार सबसे ज़्यादा शौक लगेगा कि यार अब क्या करें, अब तो खुद पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो मेरी एडवाइस आपको ये रहेगी यार कि ठीक है, अपना online Classes में जितना ध्यान दिया जा रहा है उतना दो, लेकिन जो टीचर आपको पढ़ा रहा है उस टाइम पे यार जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए जा रहे हैं, उनको यार अपनी कॉपी में लिखते रहो फटाफट, ठीक है। आप अब यार आप online classes को चेंज तो कर नहीं सकते, ठीक है। अगर सुबह नौ से दस या नौ से ग्यारह क्लास है, वो टाइम तो आपको उसमें बैठना ही पड़ेगा, है ना। तो इससे अच्छा यही है यार कि वेले बैठे रहने से या फ़ोन चलाने से आप बस थोड़ा थोड़ा लिखते रहो नोट्स। मैंने भी यार दो साल कॉलेज के यही किया, मैंने यार सिर्फ जो क्लास में अच्छे से सुन के नोट्स बनाए। अब ये चीज़ इसलिए नहीं है कि यार आपको कॉलेज में टॉप करना है। आप ये बोलोगे भैया मेरे को कौन सा कॉलेज में टॉप करना है कि मैं नोट्स बनाऊं, नहीं, ये कॉलेज में टॉप करने के लिए नहीं है, ये इसलिए है ताकि आपको यार कॉलेज में और चीज़ें करने का टाइम मिल जाए, ठीक है। आप पढ़ इसलिए नहीं रहे कि आपको टॉप वगैरह करना है, ठीक है, करना है तो आप महान हो, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द बच्चे जैसे मैं हूँ, वो अगर नोट्स वगैरह सब अच्छे से कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको यार बाकी अपने एक्स्ट्रा करिकुलर्स और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए टाइम चाहिए। तो आप बस यही कोशिश करो कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आप जो है ग्रास्प कर लो, ताकि एग्जाम से पहले बस एक बार वही दो तीन बार आप रिवाइज करके चले जाओ और आपके जो है डिसेंट से बहुत अच्छे नंबर भी आ सकते हैं, आपको ज़्यादा एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा। तो यार अब हमारे थर्ड और लास्ट पॉइंट पे आते हैं, विच इज़ Profile Building या पोर्टफोलियो बिल्डिंग। ये जो है थोड़ा थोड़ा लास्ट पॉइंट से कनेक्टेड है, पर आपको थोड़ा सा डिटेल में लेकर जाऊंगा। यहाँ पर यार क्या होता है कि जैसे मैंने बोला पहले कि दो तरह के बच्चे होते हैं, एक जो अपना सारा टाइम जो है नेटफ्लिक्स वगैरह इस सब चीज़ों में लगा देंगे, और दूसरे हैं जो अपना डिटरमाइंड रहेंगे कि हमें यार जो कुछ स्किल डेवलप करनी है तगड़ी, हमें कुछ बड़ा करना है कॉलेज में। तो आपको यार प्रोफाइल या पोर्टफोलियो बिल्डिंग करनी पड़ेगी डेफिनेटली, अगर आपकी जो है सेकंड पर्सन वाली सोच है। काफ़ी बच्चे सोचते हैं हमें फर्स्ट ईयर में इंटर्नशिप नहीं मिल सकती, हमें सेकंड ईयर में इंटर्नशिप नहीं मिल सकती, सिर्फ थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर में अच्छी इंटर्नशिप्स मिलती हैं। आप बिल्कुल गलत हो यार। इंटर्नशिप्स आजकल यार बड़ी बड़ी कंपनीज में, इवन स्टार्टअप्स में यार उन बच्चों को दी जाती हैं जिनमें यार एक रियल स्किल होती है, ईयर या फिर आपका मार्क्स या ये सब देखकर नहीं दी जाती। तो अब आपके पास यार एक बहुत बढ़िया टाइम है कि आप अपना जो फर्स्ट ईयर ऑफ कॉलेज है, जो जो आपका चल रहा है अपना एंड तक, उसमें आप एक बहुत बढ़िया स्किल या प्रोफाइल बिल्ड कर लो जिससे आप इंटर्नशिप्स या अपॉर्चुनिटीज़ प्रोजेक्ट्स में अप्लाई कर सको अपने सेकेंड ईयर के स्टार्ट में। तो फॉर एग्जांपल अगर मेरे को सोशल मीडिया मार्केटिंग में इंटरेस्ट था और मैं यार इंटर्नशिप वगैरह करना चाहता था, तो मैं यार अभी से जो है यार अपना पेज बिल्ड करना शुरू कर दूंगा, कोई अपना ब्लॉग करना शुरू कर दूंगा और फिर मैं एक कोर्स वगैरह भी करूंगा कि अच्छा Instagram एनालिटिक्स क्या होते हैं, यूट्यूब एनालिटिक्स क्या होते हैं, इनको मेजर कैसे करते हैं, इम्प्रूव क्या करना है तो हमें क्या स्टेप्स लेने होते हैं। मैं ये सारी नॉलेज इकट्ठी करूँगा और एक साल में इसको इम्प्लीमेंट करूँगा, जिससे जो है सेकेंड ईयर में मैं इसी फील्ड में यार अपॉर्चुनिटीज़ में अप्लाई कर सकूँ और मेरे पास एक तगड़ा सीवी में भी लगाने के लिए हो कि मैंने एक साल पर एक साल में यार ये ये चीज़ें करी हैं, मैंने ये कोर्स करा है, मैंने ये पेज बिल्ड करा है। और रियल वर्ल्ड चीज़ें करना बहुत ज़रूरी है। आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि मैंने udemy से ही कोर्स कर लिया, ये लो सर्टिफिकेट। आपको उस चीज़ को यार रियल वर्ल्ड में भी इम्प्लीमेंट करना है। तो ये बहुत अच्छा टाइम है यार आपके पास online classes में कि आप जो है अपनी एक प्रोफाइल बिल्ड कर सको। और यार ज़रूरी नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही चीज़ पकड़नी है, आप जो है दो तीन चीज़ें पकड़ सकते हो, लेकिन आपको उनको मैनेज करना आना चाहिए। जैसे मैं किसी भी एक टाइम पर जो है दो से तीन udemy कोर्सेज एक साथ कर रहा होता हूँ, ठीक है। कभी मेरा मन होता है कि आज मैं कोडिंग करूँगा तो मैं ये वाला कोर्स कर रहा हूँ, कभी मेरा मन होता है कि आज मेरे को थोड़ा डिज़ाइन स्किल्स को इम्प्रूव करना है तो मैं ये वाला कोर्स कर रहा हूँ। तो आप भी यार ऐसे दो तीन कोर्सेज जो है ले सकते हो या दो तीन स्किल्स पकड़ सकते हो जिनको आप डेवलप कर रहे हो साथ साथ। और आप यार एक टू डू लिस्ट की ऐप यूज़ करो। अब online classes चल रही हैं, आप पूरा दिन घर पे हो तो यार टाइम का ट्रैक रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। आप कभी कभी बह जाओगे, ठीक है, कि यूट्यूब पे वीडियो आ गई ये खोल ली, नेटफ्लिक्स पे नई मूवी आ गई ये खोल ली। तो आपको एक टू डू लिस्ट बना के रखनी है। मैं स्क्रीनशॉट डाल दूंगा कि कैसे मैं उसको यूज़ करता हूँ। इसमें यार आपके फ़ोन के होम स्क्रीन पे यार एक विजेट सा आ जाएगा जिसमें आपकी लिस्ट बनी होगी। आप इसको बस ऐड कर दो अपने टास्क डेली के और उनको टिक करते जाओ। तो मैं ऐसे चार पांच टास्क अपनी वो ऐप में डाल देता हूँ और फिर उनको एंड ऑफ द डे तक टिक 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 करता जाता हूँ। इससे मैं यार भूलता भी नहीं हूँ और एक यार जब भी मैं फ़ोन खोलूँ तो मेरे को दिखता रहता है कि अच्छा यार इतने सारे टास्क अभी पड़े हुए हैं। तो डेफिनेटली यार ये बहुत अच्छा टाइम है, मैं बोलूँगा आपके पास। आप इसको बिल्कुल भी यार वेस्ट ना करो। और जो मैंने आपको अभी ये सारी चीज़ें बताई हैं इन इनको यार ध्यान से सुनो, एक बार और देख लो वीडियो अगर आपको दोबारा सुनना है, लेकिन इनको इम्प्लीमेंट ज़रूर करना अगर आपको जो है यार इस टाइम से अपने आप को यार अपलिफ्ट करना है। तो हाँ, that was it for today's video. मेरी जो यार Communities ज्वाइन कर लो, नीचे लिंक मिल जाएगा Discord और Telegram पर। Instagram पे फॉलो कर लो यार मुझे at the rate Kirat Alreja, वहाँ पर आप मेरे से कुछ भी मैसेज करना है तो बात वगैरह कर सकते हो। मेरे को सब्सक्राइब कर लो यार ऐसे ही कंटेंट और देखने के लिए, और वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।